वेलकम आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है एने भी डेली के यूट्यूब चैनल पर और आज हम आपके बीच में एक और वेबिनर लेके हाजिर हैं जैसे कि आप सब लोग जानते ही हैं कि हम पिछले कुछ हफ्तों से वेबिनर में जो सीरिस चला रहे हैं वो एन्वीडिय करने के लिए मेरे साथ जो पैनल में है वह वर्षा मैं एंड रहमत उला सर्थ दोनों का मैं पैनलिस्ट का स्वागत करता हूं जो आज हम एड़ांस के ऊपर बात करेंगे वह एड़ांस हैं आज एन्वीडिय के पस्ट पॉपल है एन्वीडिय का एड़ाइड एड़ा करूंगा वर्षा मैं को तो वर्षा मैं प्लीज आप आईए एन्वीडिय को यूज करते हुए आपको रिव्यू कर सर पे काम कैसे करना है कभी कभी ज़से हैं एक तो कैसे हमें रिव्यू मोड में काम करने तो यह की वेबिनर तंक यू थैंक यू थैंक यू अ थैंक यू आ अपने बताया और अब मैं इंवाइट करूंगा यहां पर रहमत आप अपने बारे में अपने जो आप अज एड़ान को डेमुस्ट्रेट करने वाले हैं उसके बारे में थोड़ा इंट्रो को यूज करते हैं आप को किसी भी text को या content को copy करने कि लिए star mark के ज़रूत पर दिये को सिक्सक्राइब करता है जिसके तुरू आप text को copy बहुत ही आसानी से कमांड किसी से कर सकते हैं अग्यिये कमांड हमें को किबोर इस साइन करूंगे तो आज हम दो चीजों के वारे में बात करेंगे प्या तो आगे ता पर उनकियों शुंगरी ऑप्टियों ध Solutions दिया अपने के बारे में तो विवाज अब हम डॉंट पेस्ट टाइम हम एड़ों की तरफ बढ़ते हैं डेमोंस्रेशन को हम देखते हैं तो जैसा कि मैंने बताया था आपको कि आज के वेबिनार में मैं आपको रिव्यू करसर के बारे में बताऊंगी तो हम स्टार्ट करते हम डेमो की तरफ चलते हैं सीधे और डेमो के साथ साथ हम जानेंगे कि रिव्यू करसर के हम काम कैसे करते हैं पिसिकली हम बहुत कंफ्यूज रहते हैं रिव्यू करसर को लेके कि यह क्या है बहुत सारे लोग जॉज यूज करते होंगे तो उसमें वो देखते होंगे कि वहाँ पे पीसी करसर और जाउस करसर आता है तो इसी तरह हमारा रिवीव करसर भी काम करता है तो इस देमो करने से पहले मैं आपको बता दूँ कि आज मैं NVIDIA के रिवीव करसर के बारे में बात करूंगी और मेरे पास इस समय NVIDIA का वर्जन 21.2 है जिसके साथ मैं डामो दूँगे आपको तो रिवीव करसर बेसिकली कैसा करसर है जिसमें हम अपना एडिटिंग करसर को हिलाए दिना उस पे स्क्रीन अपनी स्क्रीन को देख सकते है डामो की तरफ चलते हैं सिदे यहां पर मैं आपको मैंने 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 एक NVIDIA का एक है खोल रहती है आपके सामने को डाकुमेंट ओपन करती हूं NVIDIA प्रेफरेंसे सब्मेनुटी तूल्स सब्मेनुटी हेल्प सब्सर उसर गाइड यहां पर मैंने तो यहां पर मैंने एक यूजर गाइड यहां पर ओपन कर लिया है तो जैसे कि क्या होता है कि कई बार जब हम टाइप करते हैं तो जो हमारा करसर होता है जो करसर हमारा टाइप करते टाइम सिर्फ थोड़े से एरिया में पहुंसता है जो हमारा वर्क एरिया होता है तो अगर हम type करते हम जहां पर title होता है उस जगह पर type नहीं कर सकते क्योंकि वहां पर हमारा cursor नहीं पहुचता अब आप arrow, down arrow, left arrow, right arrow से हमारा cursor वहां तक नहीं पहुचता वैसे हम अपना जो text है उसको हम देखते है right arrow, left arrow, up arrow, down arrow से text reading कर लेते हैं लेकिन अगर हम चाहें कि हम title को उस तरह read कर ले, up down arrow, left arrow, right arrow से तो हम नहीं देख पाते हैं तो अगर हम कुछ type कर रहे हैं और हमारे पास कोई dialogue box आ गया है न अचानक से तो हम up down arrow करते हैं और कई बार वह कुछ बोलता नहीं है तो क्योंकि वहां तक हमारा cursor नहीं जाता है तो जब हमारा cursor वहां पे नहीं जाता है तो हमें उस time पे review cursor का use करना पड़ता है तो review cursor ऐसा review cursor हमारा ऐसा mode होता है जहां कि हमें वहां वहां तक पहुचा देता है, पूरी स्क्रीन पर जो भी आता है हम उसे रीड कर सकते हैं, और हमारा जो editing वाला cursor होता है, तो वो हिल्टा भी नहीं है है नज डिखे इसको कहते हैं इसकर करेंगे वह हम देख थे इससे पहले आपको बता दो कि ये रिविश तीन तरह से होते हैं हम अपने टेक्स्ट को तीन स्क्रीन तो डॉकुमेंट रिव्यूय कुछ नहीं है रॉकुमेंट में हम जब जब भी जो हम जब हम एडिटिंग करते हैं और हम वह ब्राउज mode हमें लेके जाता हैं कि की बात होती है तो उसमें जब भी हम टाइप करते हैं कई बार हम ब्राउज मोड ओपन करते हैं अपने एंवीडी में इंसेट स्पेस से तो वहां पर हमारा हो डॉकॉमेंट रिव्यू होता है दो चीजें हमारे पास हमें अब्जेक्ट रिव्यू और स्क्रीन डिव्यू तो अब्जेक्ट रिव्यू में हमारे पास जो भी हम कोई भी कोई भी आप्लिकेशन होता है विंडू होता है तो वह कुछ अब्जेक्ट सकता है जैसे कि बटन्स लिस्ट अडिटिबल टेक्स्ट आ टेक्स बॉक्सेज या फिस स्लाइडर्स तो इस तरह की चीज़ों को रिव करते हैं मतला हमें यह पता चलता है कि अब ऑब्जेक्ट रिव्यू है और यह हमारा स्क्रीन रिव्यू होता है वो हमारा पूरे स्क्रीन पे जो भी आ रहा होता है वो रीट करता है तो अब हम इस पे काम कैसे करेंगे देखते हैं जैसे मेरे पास एक टेक्स खुला हुआ है अभी open है पहले मैं एक डायलोग बॉक्स open करते हूं देखो तो यहां पर यह मैंने यह डायलोग बॉक्स इसने बढ़ दिया है ना अब मैं इसको रीट करते हूं दुबारा से अगर मुझे डायलोग वाक्स यह वाला विंडो रीट करना है तो मैं इंसर्ट के साथ भी प्रेस कर दूंगी तो अब मुझे यह बहुत बड़ा है मुझे समझ लेया है मुझे एक एक वर्ड पढ़ना यहां पर है यहां फिर एक पूरी लाइन पढ़नी है तो कैसे मैं पढ़ने अगर मैं अब डाउन आरो करते हूं तो देख लेते हैं मैं आपये रहे हैं तो यहां पर मैंने नहीं कर हूं रहे हैं नहीं कर देख घा हूं तो यहां पर कर दो एफ दावड़य। यह रीड कर रहा है अगर मैं टॉप पे जाऊं आप रहो करें टॉप यह रीड नहीं कर रहा है टाइप दा नेम ऑफ दी प्रोग्राम विंडो से विल ओपन इट फो यह वाला रीड नहीं कर रहा है तो मेरा यह एडिट मोड है यहां पर यह ऐडिट वाला जो कर सरे वह यहां पर डाउन एरो राइट लेक्टर रो यूज नहीं उपार है तो ऐसे में मैं रिव्यू कर सरका यूज करेंगी रिव्यू मोड ओं करने के लिए और और आफ करने के लिए हमारे पास कमांड होती इंसायट और सेवन अब हम इसको पढ़के देख लेते कैसे पढ़ना है मैं आपको बता हूँ तो मैंने अगर रिव्यू की बात करूं तो यह पढ़ रहा है इसने पढ़ दिया है मैं टॉप की लाइट पढ़ रही हूँ मैंने लंपेट 7 किया है भी फिलाल तो यह टॉप की लाइन पढ़ भी है अब मैं एक एक वर्ट भी पढ़ सकते हूं ठीक है तो यह इसने पूरा पढ़ दिया ठीक है तो यह इसने आपका पूरा जहां जो डैलोग बॉक्स है वे पड़तिया और अब आगर आप अगर आप आप डान अरो करते हो यहां पर तो और तो आपका उनक पर कर सकते ह 되면 फिर्ट कर वेक्षड कर सकते हैं तो यहीज़े कर रहे हैं तो इस तरह है इस तरह हम read कर सकते हैं अपने cursor को अब हम बात करते हैं कि जो mode होता है object review और screen review की बात कर रहे थे हम तो यहाँ पर हम इसको close कर रहे थे नाइला और मैं आप जाते हूं अपने यहां पर मेरा nvda 2020 वाला वर्जन है इसका user guide खुला हुआ है अब हम देखते हैं यहां पर यह insert के साथ मैंने अभी 7 किया था तो यह navigate object on हो गया था हमारा ब्राउज mode on हो गया था अब देखो मैं यहां पर अगर करते हूं इंसर्ट के साथ वन नंपैड वाला ही मैं यूज कर रही हूं आपर नंपैड ऑफ होना चाहिए जैसे नंपैड ऑफ होता है तो हम इसको कहते है नंपैड वन टू थ्री फो वालब यह न अगर on होता है वो तो वन टू थ्री फोर कैलकुलेटर वाली की बन जाती है जैसा कि हमें मालूम आइगे तो नंबर की का यूज हम करेंगे अपने रिव्यू मोड को यूज करने के लिए और इसमें हम नंपैड को आफ रखेंगे नंपैड को आफ करके हमने इंसर्ट के करती हूँ अगर मैं फिर से करती हूँ यह देखे मैंने इंसर्ट के साथ नंपैड वन किया है यहां कह रहा है डॉकुमेंट रिव्यू तो आपने देखा कि डॉकुमेंट रिव्यू जो है वो क्या है कि यहां पर जो भी डॉकुमेंट है जो भी एडिटिबल फील्ड है वो यहां पर आ रहा है और हमें ब्राउज मोड पर ही लेके गया ब्राउज मोड से पर ही है यह दॉकुमेंट वाला रिव्यू नहीं है फिर इंसर्ट के साथ में सेवन करें नंपैड वाला स्क्रीन ढैर में फिर एंस आव्याव और अब एक स्क्रीन पर जितना दिखा रहा है वो पूरी screen का review करता है ठीक है लेकिन अगर object review है तो वो आपको object दिखाएगा अगर आपके पास objects है तो अगर आप review वाले mode पे है और object review पे आपने कसर किया अगर अब्जेक्ट है तो दिखाएगा अगर यहां डॉकुमेंट नहीं होता देखो यहां पर दिखा रहा है तीनों रिव्यू आपको अगर मैं आगे चलूँ 7 इंसर्ट के साथ 7 नमपेड़ वाला अब देखो इसको यहां से हता है अगर अगर मैं डायलोग बॉक्स को ली तो रॉन डायलोग टाइप लेव नेव अब पर देखो यहां पर भी मैं रिव्यू चेंज करती हूं इंसर्ट के साथ 1 अब्जेक्ट रिव्यू इसके बाद मैं 7 का भी इंसर्ट के साथ अब्जेक्ट रिव्यू और एक ऑब्जेक्ट रिव्यू और एक स्क्रीन रिव्यू है ना क्योंकि यहां तो अब्जेक्ट रिव्यू करते हैं तो यहां पर क्या होता है कि यहां पर जो बटन वगएरा है वो दिखाएगा अगर लेकिन अगर हम औबजेक्ट रिव्यू करते हैं तो पूरी स्क्रीन में दिखाएंगा ठीक है तो सिर्फ ऑबजेक्ट ही दिखाएगा जो जो भी है जितने भी कंट्रोल है इसके एडिटेबल टेक्स्ट है यह सब चीज़े दिखाएगा है तो अगर हमें ऑबजेक्ट की हम ब हमें देखना है तो हम यहां पर करते हैं जैसे ज़ी मतलब हमारा Zimmerman जो किय लाता है और यहां पर एक हमारा कंपिट है ठीक है यहां पर देखते हैं इंसर्ट के साथ मैं सेवन कर देखते हैं अब अब्जेक्ट रिव्यू में अब्जेक्ट अगर हम रीड करते हैं तो यहां पर अब्जेक्ट में कई वार कंटेरिंग ऑप्शन भी कर दो करते हैं तो हम देखते हैं यहां पर अगरा अगरावन करेंट कंचेशने अब्जेक्तना है तो हम इसाथ करते हैं न 음ine यहां पर कुलाप्स बोला आप खुछ जानगे इसके अंदर आपके पास ऑब्जेक्ट्स है ना जब कोई सब मन्यू में जाते हैं जब उसके अंदर कोई चीजें होती है तो यह उपन वाला अब औपिपवल ऑब्जेक्ट्स है जिसमें की आपके पास और भी इस का चीजें अब मैं करें अबजर देेखएं यहाँ पे। यहां पर यहां पर अचुए ब्टन भीह सकता है और कुछ भी हो सकता है। Anda कुछ भी हो सकते इस तरह के क्यूतन स मताइऴ-nil स्लाइडर कुछ भी हो सकता है तो अगर आपको करेंट कंटेनिंग अब्जेक्ट देखना है मतलब आपको पता है कि इस किसी ऑब्जेक्ट के अंदर अगर लिए और अगर आपको देखने में क्या करेंगे इंसैट के साथ कि आसी तो यहां पर मैंने किया, ठीक, तो यह आपने current object देख लिया, स्केप करने हैं, ठीक है, इसी तरह अगर आपको review mode पे ही अगर आप हैं, अब हम वहाँ पर वापस आते हैं, ठीक है, यहाँ पर इसी वाले google guide पे हम वापस आ गए हैं, अब मैं आपको बताती हूं कि text को review कैसे करना है, तो अब मान लिजे कि मैं यहाँ पर हूँ, और मुझे हमारे यहाँ पर मैं top पर हूए, top पर जा रहे हैं, heading level 1 NVDA 2021.2 user guide, ठीक है, यह मेरा top है, ठीक, अब मैं बहुत दूर आ जाती हूं, ठीक है, यहाँ पर मैं आ गई 5.1 पर और heading level 1 से था, फिर 2, फिर 2.1, 2, 3, 4, 5, ऐसे आ था, फिर 3, 3.1, 2, यहाँ पर मैं आई, अगर मैं down arrow करूं तो, तो यह दिखा रहा है, अब लेकिन मुझे बिल्कुल screen review पर अगर मैं आती हूं, देखों, यहाँ पर review दिखा रहे हूं, object review, no previous review mode, document review, screen review, blank, ठीक है, मैं screen review पर दिखा देते हूं अब आपको, मैं screen review पर आई, और यहाँ अगर मुझे top वाले line पर जाना है, बिल्कुल starting की line पर, तो मैं यहाँ पर press करूंगी, numpad 7, देखों, यहाँ पर दिखा रहा है, top, top, blank, ठीक है, यहाँ पर, blank, अब दिखे है, यहाँ पर रहे, no next review mode, object review, no previous review mode, screen review, okay, no next review mode, okay, top, blank, blank, interaction and review, blank, top, blank, bottom, अब्टम के ब्लेंक दिखा रहा है यहाप दिखा रहा है अगर मैं अब्जेक्ट की बात करो है यहां पर यहां पर यहां पर मैंने 7 किया नंपड़ वाला तो यह इसमें रीट कर दिया मेरा जू लाइन था फर्स्ट वाला अगर मैं करेंट लाइन रीट करूँ तो यहां पर मैंने करेंट लाइन रीट किया अगर मैं लाइन के विलकुल जो फर्स्ट लाइन यह देखो यहां पर मैंने लास अब मैं कर दिन नंपड़ के साथ नाइन इंटराक्शन रिव्यू तो यहां आपके इसमें क्या किया? अब मुझे अगर फर्स्ट लाइन रीट करनी है फर्स्ट लाइन रीट करनी है फर्स्ट लाइन do करके देगा जो मतलब बिल्कुल टॉप की लाइन है ना फर्स्ट ये देखो एडिंग लेवल वान न्वी दीए टूज़न ट्वेंटी वन पॉंट तु यूजर गाइड ठीक है यह हमारा विट टॉप का लाइन है अगर मैं शिफ्ट के साथ यहां पर मैंने कर दिया नाइन नमपैड वाला तो यह मुझे लास्ट वाली बिल्कुल बॉटम ओफ लाइन वो टॉप पे गया था शिफ्ट के साथ और यहां पर बॉटम पर चला गया तो अगर मैं शिफ्ट के साथ नमपैड 7 करती हूं तो टॉप ते चला जाएगा लाइन फर्स्ट लाइन बिल्क करती हूं शिफ्ट के साथ तो गिल्कुल बॉटम वाली लाइन पर चला जाएगा डॉक में स्क्रीन के यह देखो है ना चले टॉप तो जाएगा मतलब प्रिविएस लाइन पर जाएगा मगर अभी क्योंकि प्रिविएस लाइन कुछ नहीं है हम टॉप पर ही है इसलिए इ पर जाना है तो मैं यह नंपैड नाइन करूंगी तो यह नेक्स नेक्स लाइन पर जा रहा है करेंट लाइन अगर पढ़नी है अब देखा आत्म लिए लिंक 1.1 जनल फीचर अब देखो नमपैड एट कर रही हूं है इसका करेंड लाइन पढ़ा इसको स्पेल करवाने है तो इसी तरह अगर मैं यहाँ पर पढ़ूंग तो numpad 4 और numpad 6 और numpad 5 numpad 4, 5, 6 numpad 4 से ठीक है यहाँ के previous word numpad 6 से ठीक है ठीक है यह next word और numpad 5 से current यह हम जो बात कर रहे है वो हम review cursor की बात कर रहे है ठीक है इसी से मिलती जूरती जो caret browsing mode की हम बात करते है जैसे हमारा जो document की हम reading करते है तो अगर हम current line पढ़ेंगे तो insert up arrow उसकी command होती है लेकिन अगर हम review cursor पे काम करते है तो numpad 8 होती है और current word अगर हमें read करना है object यहाँ पे review cursor में तो हम numpad 5 यूज करेंगे 1.2 ठीक है 1.2 इस समय हमारा current यहाँ पे focus है spell करें तो 1.2 ठीक है तो यहाँ पे ऐसे लिखावा इसले यह से रीक करा है 6 तो internationalization देखो internationalization पढ़ रहा है next word है अब हम current word पढ़ेंगे तो number 5 से internationalization यही पढ़ा अगर spell करेंगे तो twice कर देंगे number 5 को 1.2 ठीक है यहाँ पे यह हो गया अब हम बात करते हैं कि अगर हम लाइन के शुरू में जाना चाहते है रिव्यू करसर की बात करेंगे अगर रिव्यू करसर पे रहते हुए लाइन के शुरू में हमें जाना है तो हम shift के साथ one करेंगे numpad वाला देखो one अब यहां पर वाली बोला क्योंकि online के शुरू में टरना इसलिए अगर लास्ट में जाना है हमें लास्ट वाले बिल्कुल लाइन के लास्ट में जैसे हम ओव और end दवाते हैं तो हम डाइन के स्टार्टिंग रिश्ट में चले जाता है लिए चाहते हैं और हम चाहते हैं और अगर हम अगर करेंगे तो अच्छार्ट में जाते हैं तो आखर करेंट पढ़ना चाहते हैं तो टैक्त टोर्डे क्रेंट टन सब्सक्राइब ट्रेंग सॉपवेंट करेंगे तो लाइनिक बिल्कुष surfing आजएंगे रिव्यू करते हुए टेक्स को और अगर नमपैड के साथ अगर नमपैड आप थ्री करते हैं तो वहाँ पर आजाएंगे लाइन के बिल्कुल लास्ट में तो इसी तरह अगर हमें कुछ ऐसी कमांड है जैसे कि हमें अगर इंसर्टी कर देंगे आप तो टाइटल चेक कर दें है तो आप टेक्स को रिव्यू कर सकते हैं इसी तरह इसी तरह अगर आपको सिस्टम कोई आपको फॉर्मेटिंग चेक करनी है तो आप आप दाउनरों से नहीं कर सकते हैं आपको करसर वहां नहीं पहुंचेगा लेकिन आपको इंसर्ट के साथ कर देंगे तो फॉर्मेटिं ऐसा करसर है जिससे की हम अपने एडिट करसर को बिना हिलाए अपने अपना पूरा टेक्स अपना पूरा स्क्रीन को रिव्यू कर सकते हैं और उससे हमारा एडिट एडिटिंग में कोई फरक नहीं पड़ेगा और फिर भी हम इसको देख पाएंगे तो आप एक बार चेक कीज के यूजर गाइड में हेडिंग फाइव से आप रिव्यूविंग टेक्स्ट पढ़ सकते हैं और वहां से आप समझ सकते हैं वहां पर लेप्टॉप और डेक्स्टॉप दोनों की कमांड लिखी हुए तो यहां पर आज के लिए इतना ही और आप पढ़िए और कमेंट में पता ही है और अगर कोई क्वेरी हो तो हम लोगों से फूचे बात कीजिए हमारे हेल्प लाइन पे फोन कीजिए हम आपको पूरी तरह गाइड करेंगे तो आज के लिए इतना ही आज थैंक्स आज यू आल नो कि आज हम एंविडिया के बारे में बात कर ले जा रहे हैं इस हमें क्या प्रोवाइड करते हैं इसे हम पहले डाउनलोड कैसे करते हैं फिर इसे इंस्टॉल करेंगे और इसको किसे करेंगे प्रैक्टिकली इन सारी चीज़ों करके एक्स्टोर करेंगे और हाँ इस सबसे पहले इस एड़न के बारे में थोड़ा जानने की यह है कि देख लिए किया करते हैं अब स्टार्ट मार्क और एंड मार्क करते हैं और तो वो अच्छ कुछ कमांड्स प्रोवाइड करता है जिससे हमारे लिए टेक्स्ट को खुपि करना easy हो जाता है बट अगें ये कुछ कमांड्स प्रोवाइड करता है बट ये कमांड्स चो हैं, इनमें की ज़ोड नहीं होते हैं, नहीं होते हैं ये की अब्भी आफीर अड़े मेनोर करने के साहिढ़ क blas म सजा प्रेंगे जहुआ है मेन्यज अगर एडरी 55 सब्सक्राइब वालेबल आप एसमे वुर्म सब्सक्राइब उपने सब्सक्राइब हम get add-on बटन पे जाएंगे, टाइब का इस्तामाल करते गाएंगे about add-on, add-on help but disable add-on butter remove button alt get add-ons, button alt plus G हम यहापे space bar hit करेंगे untitled google chrome, document busy blank document busy blank, welcome to the nvda community add-ons website welcome to the nvda community add-ons website हे क्लिक हमें nvda add-on community website पे लेकर आया है अब इस website पे आजाने के बाद हम h key यानी heading navigate, heading wise navigate करते लिए हम nvda add-on, review cursor copy, यहां तक पाचेंगे using h key to navigate through heading to reach to review cursor copy, okay welcome to the nvda community quick note take a link heading level ignore blanks invitation reporting link heading level 1 search with link heading level 1 say product name and version link heading level 1 event tracker link heading level 1 pc keyboard braille input for nvda link heading level 1 windows magnify visited link heading level 1 direct link link heading level 1 nvda unmute link heading level 1 check input gestures link heading level 1 nvda update channel selector link heading level 1 proxy support for nvda link heading level 1 word nav link heading level 1 console toolkit link heading level 1 win wizard link heading level 1 quick dictionary link heading level 1 numpad nav mode link heading level 1 zoom accessibility enhancements link heading level 1 kill nvda link heading level 1 time zone link heading level 1 phonetic punctuation link heading level 1 tonis enhancements link heading level 1 report passwords link heading level 1 इन्स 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 इन Link Heading Level 1, Braille Extender Link inn introdu GSAo link heading level 1 । ओ यु यु रपस्य लिस लिए चांपर लिए अग्या हमें पस्य पास आ गया धा पहो इस진 प्न हम रिया रिखिक até度 vy criticized link यहां हम down arrow से download stable version पे जाएंगे यहां पे download दो तरह की एस होता है stable version, developer version, हमें stable version download करना है download link stable version, हम यहां पे enter करेंगे bullet download link development version bullet download link stable version stable version link downloading 0% remaining alert download complete review cursor copy 1.3.nvda यह download complete हो चुप यह download को हम download folder में जाकर वहाँ से install करेंगे लेकिन पहले एक second आपने देखा कि हमने यह add-on को आउनलोड कर लिया है इस्टाल करने के हम गाएंगे लेकिन उससे पहले हम इस पेच पे नाविगेट करके देखिए कि इसमें क्या क्या चीज़ी हमें प्रवाइड होती है यानि क्या में में नवा लिए आप लिए आप लिए अदर जो भी कांटेंट है इसको कॉपी करने के सबसे पहला आइटम है अगर हमें कोई कमांड की कमांड इस परे के पूरे के पूरे लाइन को कॉपी कर सकते हैं नेक्सट इस जो डरी में पर सहर है जिस वर्डफ बेजाए उस सिर्फ वर्डफ को कॉपी करने के लिए आप कमांड ऐसंग कर सकते हैं जिस लाइन के इस लाइन के स्टार्ट से लेकर उस वर्ड तक चहां पर रिवीव कर से जिसे लिए से और उस लाइन के इंट तक अगर हमें कॉपी करना है उसके लिए भी हम कमाइंड असाइं कर सकते हैं लिए पिए बीजिए बटा रहा है कि इंसारेट कमांड के लिए बाद यह हमें बता रहा है कि इंसारेट कमांड के लिए आप चाहे तो पी असाइन कर सकते हैं और इसको इसको इस्तमाल कर सकते हैं तो अब हम विंडो ए करके हम डाउनलोड पे जाएंगे इस ने रिव्यू करसर कॉपियर अनॉंस किया हम यहां इंटर करके इसे इंस्टाल करेंगे इस ने इस ने से इंस्ताल इस इंस्ताल बायए यह विंस्ताल उप्रम्सिन मागा कि आप डाउनलोड प्लस या इंस्ताल इसे इंस्ताल हुआ है आपके अंस्टॉल हुआ है यह भी हम चेक कर सके हैं सुच चेक करने के लिए इन इंसट एंड करके नंपिख में जाएंगे अब आप देख्ञाएंगे कि add-on के अदर अब एले से एक अनॉज़ा आप यहापर दो add-ons available अब वेल वेलेबला है इसने अनॉज़ किया इन स्टेटस इनेबल ठीक है यह हमारे पास आचूपा है अब कि क्या ख़ेगा है आप हमें अब हमें क्या ख़ेगा है अब हम इसे आप्शू करते हैं जिते भी कमांड्स काटकरर बाले फ़िए हैं एक दो लिसको रएब गी है किस एक्वाद काइजी इसके रिचेट सब्सक्राइब कराई में जाना है इन इसके रीम नवै아 में टीका है काने है गहा है General English एक प्रिच्ट्ट्स में हमें हमें जो की जो हमारे हमें इस इसम कराने है text review एक हम download उसका है, जाने करें text review इसने बना text review collapse हमें expand करें हमें right click काना है, हमें right click करें इसके अंदर 30 items है, हम item क्पर navigate करें, download उसका है review cursor कॉपी दे लाइन अडर दे रिवी कर्सर के लिए रिवी कर्सर में लिए रिवी कमांड जो हमें आद एड़न के वज़ा से बिले हैं वह हम यहां डाउन के लिए एक्सप्रोड कर लेते हैं इसलिक दो कर्म सब्सक्राइबगे लिए फ़ूर्ण रिवी कर्सर में लिए अगर डिवी कर्सर के लिए वों गर्यूर्ण ठीड वों सेंटेंस के यानि लाइन के इंड तक की कापी करने के लिए कमांड रभी रभीव करसर जिस वर्ड पे है उस वर्ड को कापी करने के लिए है तो यह सारे पर हमें keys assigned नहीं है, अब इस पर keys assign करने क्लेम क्या करते हैं, सबसे पहले पर हम जाते हैं, हम tab करेंगे, add button बोला, अब आप keys अपने according assign कर सकते हैं, मैं randomly कुछ keys मैंने assign करने हैं इन 6 पर, तो मैंने सोचा है, इस पॉइंट पर आपके सिर्फ हमें keys प्रेस करने हैं, तो मैं ब्रेस करना हूँ, insert control, context menu, z, जैसे याप press करेंगे, तो context menu नांस करेगा, आप download रहते हैं, laptop keyboard के लिए, या, all layouts के लिए, और मैंने all layouts के लिए करना है, तो मैंने all layouts पे इंटर कर लिए लिए, input, gestion, dialogue, 3 new, nvd, plus control, plus net, keyboard, all layouts, 2 of 2, level 2, ये level 2, ये all layouts के लिए set हो चुका है, अब हम दूसरे command पे लिए लिए, हम दूसरे command पे आगे, रहे, about weld, ये लिए, और में प्री करेंगे, बिए लिए, बनल्सरे sense, बेंट्रों प्रीक की लिए help, all layout के हमारा context menu ए मेंने all layouts'क, ये improv very first, we release to add button, पे के लिए keeping the です, और मने लिए Bye altre Bell ये बिए लिए बंसरे क ten age to tune with and be the mãe, पे किया इंजर्ट कंट्रोल प्रिकिया और यह उसने कहा इंट इंपू जेस्ट्छर आंग कर दो पारी है इंजर्ट कंट्रोल 00h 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 हमने एड पर ट्यक्ट डेका हमने विए इसने बला है इसने निपर इन्प। फिर सुर्ण आपन अपर इन्टों पर ट्रूल कोंडा क्ष्ट प्रेस्किया अटेक्स में हम लाल थिसने हम डाउन रुष करेंगे अल में अल प्रेस करना है यह वर्ड के लिए है अमने टैब प्रेस करना है अब परेस किया है है हमने अमने टैब कर करके पर पहुशना है यह जो इन्पुर डालोग है होगी ऑफ हमें रिवीव कर से बीक चेक करना है करते हैं के सारी कॉंटेंट को और सब्सक्राइब करना चाहिए हैं या नहीं है इसके लिए हम जिलिए हम Windows E करके पहले इसमें आए पर क्रॉडिक पर जाएंगे आपने सुना किயए लोग डिसक ए है हमने ऑल टिंटर करके और आंफ और करके लोग घंटल अच्छ अक अच्छ अब फैंड आए श्व डिया लिए सिस्टम एंटी घंडटनेट हम ने इंजर्ट कंट्रोल अप्रेस किया है कि हम तॉप अफ दॉकिमेंट आगे यहां हम इंजर्ट कंट्रोल राइड अरो से वर्डवाइज नेविगेट करेंगे लोकल अनॉस किया यहां अभी हम लोकल के हैं को यहां पर मैं इन्जर्ट कंट्रोल एक्स करूंगा इस सिर्फ अनौस किया, कॉपइड गॉंटेंट को या टेक्स को नहीं अनौस किया, मैं नोटप्ध आउन करूंगा, मैं चल्ट रूट वी करके पेस्ट करूंगा, अब हम चाहते हैं कि हम यह पूरी लाइन नीचे लिए ठीक है दूसरा कमांड था हम यह के हम लाइन के स्टार्ट से रिव्यू कर से के पॉइंट तक हमें चीज़ों कॉपी करना है तो उसके लिए हमने कमांड सेट किया था अब हम फिर जाएंगे अल्ल टैप करके उस डालोग बॉक्स के हम अपने रिव्यू कर से का फोकस देखेंगे कहां है अब हम यहां पे हम इंजर्ट कंट्रोल एक कर रहे हैं अभी हो गया अब हम नोटपैट पे जाके पर जाके रिव्यू कर देखेंगे अब हम इंजर्ट किया हमने रिव्यू करसर जिस पॉइंट पर था उस पॉइंट तक यानि उस सेंटेंस के स्टार्ट से लेगा उस पॉइंट तक को कॉपी किया अब हम डियालोग बॉक्स पे जाते हैं अब हम डिव्यू करसर के पॉइंट को फिर हम चेंज करते हैं अब हम डिव्यू करसर के पॉइंट को दूसरे वर्ट पे ले जाते हैं लोकल लोकल में हम ती पे रखते हैं ठीक है अब हम देखते हैं कि इंजर्ट अब हमें चाहिए कि हम इस पर्टिकुलर वर्ड की इस पर्टिकुलर वर्ड के में रिव्यू करसर जहां पर है वहां तक यानि इस वर्ड के स्टार्ट से इस रिव्यू करसर के पॉइंट तक की चीज़े कॉपी हो जाया तो उसके लिए हमने इंजर्ट कंट्रोल किया था ठीक है तो मैंने Z-Ctrl-C किया वो कॉपी हो गया नोटपैट में आया मैंने पेस्ट किया लो इसमें सिर्फ लो लो लैंक लो कॉपी वह मिस आपका करसर सी पे था तो इसने सी से पहले क्या था लो इसने उस वर्ड के स्टार्ट से लेकर डिवी करसर तक के अब हम थृट सासी फервियर से कीबोर्ड कमांड लगाया था हमने क्या लगाया था इन्जर्ट चन्ट्रोल गए आइस इंजर्ट कंट्रोल भी गिया था आँ अब पना फोकस एक बार जन्स करते हैं इन्जर्ट कंट्रोल सॉइब लग व् wrinkles अब हम इसएट कंच्रोल से कॉपी करते हैं इसएट कंच्रोल वी से में कउपी किया है क्या थी ऑन्न देखा ने में क्या हुआ बाद वाला जो हमारा क्रसर पॉइंट था इंजेट कंट्रोल अब हमने इंजेट कंट्रोल वी सी किया है यह सेंटेंस के लास्त करता है इस तरह इस पर्टिकलर वर्ड को कॉपी करें जिस वर्ड में कहीं भी हमारा निजांस यह बी घ्जांब आपको दिखाँ देता हूं जैसे हम दैलोप करें अमने लिए कन्ट्रों किया आपको मैं लाइं शेच परके दिखाता हूं इसमें इंदर चले जाते हैं इस वर्ट की किसी दूर से चारेक्टर पर चले आए है एपे हैं के हमारा पॉइंट हमारा करसर है वह न्यौ करसे है बहुं पर ए हम इंजर्ट कंट्रोल जो लास्ट मेरा कमांड था, वो इंजर्ट कंट्रोल था, वो मैंने प्रेस किया, इसने कॉपी डिनाउस किया, मैं नोट पर प्रेंट प्रेंगा, इसने क्लीन, मैंने एक CLEAN पर रखा था, इसने क्लीन अब जो एक वर्ड है, इसने क्लीन अप को पूरे को पूरे को कपी करने के लिए, यह सारे जो कमांड से जिसे हमने असाइन किया था, उसका इस्तमाल करके हम कर सकते हैं, ऐसे इन जेनरल आप चाहो तो इससारी का इस्तमाल, इसने क्यों पर जाएंगे इफ यू फॉल वी तिशने क्मांड और जो जाएंगे इफ यू फॉलोग धीस थींग्स आफ्टर असाइन इंग्ड़ कमांड्स तो और अवैलेबल तो यू अन्ली आफ्टर विल्यू आप देंगी कि यू के यू के यू के आशाइन कीवोर्ड बाई यूजिंग इंपुट जेश्चर वारे एक दूसरा आधा में इंपुट जेश्चर करना इमानिक किसी कीवोर्ड को कि इस अर्फ करना कि नैसी कहिं इस आधि जका अभए को बतातara चुनू कि जो चीज की हमने का रह आख है यह और कि से हम हमारी factory reset तका जाए जब धर जया जब जो हमने च्ट्रेश्टर। एंपने हम रिमूव करना चाहते हैं उसके लिए हम इंजर्ट अन करेंगे फिर हम इंपूट जेस्टर में जाएंगे इसे प्रफेश्ट लिए आपे सेंदेटेस्ट लिए निकिंटने अर्ग ईश डियोग मिला करेंने देंट हम निकांट निकिने था थेयर वीज्ट गारें जब करेंगे प्रेलोक के फांड चार्वारों प्रेफेश.. सनबिष.. प्रेथे करने के छो सोटmeye की파וד अंगना शेयरी स्थर्णे दका टो.. का घौक हेन쌀 मेह energy आने के जीहिंट करेशना करने करें कि पुछा कि Areal चावेशन js kinderg कर को हैं की भी कियας के टार्योग कैशना किसेश.. कर दिया मैंने फिर OK कर देना है यह अब रिमूब हो चुका तो आपने आज दो चीदों के बारे में इस त्रेवी बढ़ से भी कर सकते हैं और जाएद चीज़े से अचके इस में में दोनों का बहुत बहुत थैंक यू आपने आज इस वेबिनार में इन दोनों एड़ ऑन्स के बारे में बताया अच्छे से सीखा होगा और आप खुद भी इन आड़ ऑन्स को अब परसुनली यूज़ कीज़ेगा और एक्स्प्रोर कीज़ेगा आपके लाइफ में ये डेली बेस में बहुत हल्फुल होंगे तो आप नेक्स्ट विग मिलेंगे किसी अधर वेबिनार के साथ तो आप ब अधर एक्टिविटी के संबंदी तो आप हमें कॉंटेक्ट कर सकते हैं हमारे नंबर जो कि है 972960999 आप इस नंबर पे कॉंटेक्ट कर सकते हैं अगर आप कुछ भी हमें बताना चाहते हैं या आप कोई अपने स्पेशल टॉपिक पे आप वेबिनार देखना चाहते हैं तो हमारे कॉंटेक्ट कर सकते हैं आप मेल कर सकते हैं में हेल्प्लाइन एड डारेट डाट कॉम पर तो व्योज आज के वेबिनर में इतना ही थैंक्यों